ओम शांति। बाप दादा मधुबन। आज की मधुर मुरली। पंद्रह दस दो हज़ार चौबीस। मीठे बच्चे, तुम सबकी आपस में एक मत है। तुम अपने को आत्मा समझ एक बाप को याद करते हो तो सब भूत भाग जाते हैं। प्रश्न, पद्मा पदम भागशाली बनने का मुख्य आधार क्या है? उत्तर, जो बाबा सुनाते हैं उस एक एक बात को धारण करने वाले ही पद्मा पदम भागशाली बनते हैं। जज करो बाबा क्या कहते हैं और रावण संप्रदाय वाले क्या कहते हैं। बाप जो नॉलेज देते हैं उसे बुद्धि में रखना, स्वदर्शन चक्रधारी बनना ही पद्मा पदम भागशाली बनना है। इस नॉलेज से ही तुम गुणवान बन जाते हो। ओम शांति। रूहानी बाप अंग्रेजी में कहा जाता है स्पिरिचुअल फादर। सतयुग में जब तुम चलेंगे तो वहाँ अंग्रेजी आदि दूसरी कोई भाषा तो होगी ही नहीं। तुम जानते हो सतयुग में हमारा राज होता है, उसमें हमारी जो भाषा होगी वही चलेगी, फिर बाद में वह भाषा बदली जाती है। आज की मुरली से मुख्य दस पॉइंट। पहली पॉइंट, अपने को आत्मा समझना है और एक बाप को याद करना है ताकि भूत सब भाग जाएं। दूसरी पॉइंट, कभी भी कोई कहे कि ईश्वर सर्वव्यापी है तो कहो सर्वव्यापी आत्माएं हैं और इन आत्माओं में पांच विकार सर्वव्यापी हैं। परमात्मा सर्व में विराजमान है। परमात्मा में फिर पांच भूतों की प्रवेशता कैसे होगी? तीसरी पॉइंट, तुम्हारे में संपूर्ण गुण होते हैं। तुम्हारे में संपूर्ण गुण होते हैं। तुम सोलह कला संपूर्ण बनते हो। चौरासी का चक्र कैसे फिरता है? हम आत्मा को स्व का दर्शन हुआ है, अर्थात इस अर्थात इस चक्र का नॉलेज हुआ है। उठते बैठते चलते तुमको ये बुद्धि में रखना है। चौथी पॉइंट, तुम बच्चों की बुद्धि में सारा ज्ञान चक लगाता है बरोबर। पहले पहले इस विश्व में देवी देवताओं का राज था। पांचवी पॉइंट, मीठे मीठे बच्चे जानते हैं पाप तो जरूर हुए हैं, पाप आत्मा बन गए हैं। सतयुग में होते हैं पुण्य आत्माएं। छठवीं पॉइंट, यह जो पाँच हजार वर्ष का चक्र है उसमें सुख और दुख का खेल है। सातवीं पॉइंट, साठ वर्ष में वानप्रस्थ अवस्था होती है। कहते हैं साठ लगी लाट। इस समय सबको लाठी लगी हुई है। सब वानप्रस्थ निर्वाण धाम में जाएंगे। सातवीं पॉइंट, यह तुम जानते हो बाबा भी ड्रामा अनुसार बिल्कुल एक्यूरेट टाइम पर आते हैं, एक सेकंड का भी फर्क नहीं पड़ता। आठवीं पॉइंट, बाप बैठ बतलाते, मीठे मीठे बच्चों तुम अपने जन्मों को नहीं जानते हो, हम बतलाते हैं कि तुम चौरासी जन्म लेते हो। नौवीं पॉइंट, कल पहले भी बाबा ने कहा था कि मन मना भव, यह है महामंत्र, माया पर जीत पाने का मंत्र है। दसवीं पॉइंट, गाया भी जाता है, दुख में सिमरन सब करें, सुख में सिमरन करे न कोई। यहाँ तो अथाह दुख है, घड़ी घड़ी कहते हैं भगवान रहम करो। अच्छा, धारणा के लिए मुख्य सार। पहली पॉइंट, यह पापों से मुक्त होने का समय है, इसलिए अभी कोई पाप नहीं करना है। पुरानी सब सामग्री इस रुद्र यज्ञ में स्वाहा करनी है। दूसरी पॉइंट, अभी वानप्रस्थ अवस्था है, इसलिए बाप टीचर के साथ साथ सदगुरु को भी याद करना है। स्वीट होम में जाने के लिए आत्मा को सतो प्रधान पावन बनना है। वरदान आज बाबा ने दिया, अपनी सोच कमजोरियों को चिंतन करके परिवर्तन करने वाले स्वचिंतक भव। स्पष्टीकरण, सिर्फ ज्ञान की पॉइंट रिपीट करना, सुनना व सुनाना ही स्वचिंतन नहीं है, लेकिन स्वचिंतन अर्थात अपनी सोच कमजोरियों को, अपनी छोटी छोटी गलतियों को चिंतन करके मिटाना, परिवर्तन करना, यही है स्वचिंतक बनना। ज्ञान का मनन तो सभी बच्चे बहुत अच्छा अच्छा करते हैं, लेकिन ज्ञान को स्वयं के प्रति यूज कर धारणा स्वरूप बनाना, स्वयं को परिवर्तन करना, इसकी ही मार्क्स फाइनल रिजल्ट में मिलती है। स्लोगन आज बाबा ने दिया, हर समय करण करावन हार बाबा याद रहे तो मैं पन का अभिमान नहीं आ सकता। ओम शांति।